Hello friends, मैं हूं Rajan और स्वागत है आपका हमारे चैनल RD boutique पर। फ्रेंड्स, आज की इस वीडियो में मैं आप सभी लोगों को बताने जा रहा हूं कि पीछे गले में हम Frill लगा करके एक सिंपल गला को डिज़ाइनर गला कैसे बना सकते हैं। Frill लगाने का पूरा टेक्निक आज की इस वीडियो में आप लोगों को मैं समझाने वाला हूँ।
आप सभी के काम को आसान बनाने के लिए Dileep tailors and boutique blouse और सूट के पेपर कटिंग्स बनाता है। अगर आपको भी फिटिंग में समस्याएं आती है, कटिंग आपके समझ से बाहर है, तो आप Dileep tailors and boutique से पेपर कटिंग मंगाकर अपनी ये समस्या हमेशा के लिए दूर कर सकते हैं। Dileep tailors पेपर कटिंग आपको अमेज़न पर या फिर डायरेक्ट हमारे व्हाट्सएप नंबर से ऑर्डर करके आप मंगा सकते हैं। फ्रेंड्स, अगर आप लोग एक बड़े मास्टर की तरह कटिंग और सिलाई सीखना चाहते हैं तो हमारे ऑनलाइन क्लासेस को ज्वाइन कर सकते हैं। अधिक जानकारी के लिए Dileep tailors मोबाइल ऐप आप जरूर डाउनलोड कीजिए, लिंक आपको मिल जाएगा डिस्क्रिप्शन पे। सिलाई से जुड़ी ढेर सारी वीडियोस फ्री में देखने के लिए इस चैनल को आप सब्सक्राइब कीजिए नीचे रेड बटन को दबा करके, और इस चैनल के साथ आप हमेशा के लिए जुड़ सकते हैं।
तो Frill के लिए देखिए, सबसे पहले हमने ये फैब्रिक कटिंग किया हुआ है इस तरह से 2 इंच 2.25 इंच इतना आप कटिंग कर सकते हैं। इसको फोल्ड कर लेना बीच से और सिलाई करना। इसको उरेब नहीं काटना है, सीधा सीधा आप काट सकते हैं, कोई इशू नहीं। तो देखिए, डबल फोल्ड करने के बाद ये जो स्टिच आपने लगाया ना, उसके बाद वापस इस तरह से रखें और छोटी छोटी इस तरह से प्लेट्स डालनी है। प्लेट्स डालने के लिए आप बारीक सुई का यूज़ करें, हाथ से उतना फिनिशिंग से आप नहीं कर पाएंगे, तो बारीक सुई का यूज़ करने से आप बिल्कुल नज़दीक नज़दीक में छोटी छोटी प्लेट्स लगा सकते हैं। जितनी छोटी चाहें उतनी छोटी लगा सकते हैं। ये इस प्रकार से ना प्लेट्स आपको लगाते जाना है सुई के इस्तेमाल से, और जितना लंबा आपको ये Frill चाहिए उतना लंबा आप तैयार कर सकते हैं। तो देखिए, गले पर अटैच कैसे करना है, ये इस तरह से रखेंगे, बिल्कुल सीधा सीधा रखना है, कोई टेंशन नहीं है। ये इस तरह से देख लेना पहले बराबर आ रहा है कि नहीं, जो आपने Frill तैयार किया, ऐसा ना हो कि छोटा पड़ जाए बीच में, फिर आपको जॉइंट लगाना पड़ जाए, इस तरह से नहीं होना चाहिए। बस इतना ध्यान रखना कि Frill बनाने के लिए आपने जो सिलाई लगाई है ना, उसी सिलाई के ऊपर या उस सिलाई के लेफ्ट साइड में आपको सिलाई करनी है, ताकि वो सिलाई बाहर से ना दिखे, है ना। ये ऐसे। अब ये Frill हम अंदर की तरफ लगा रहे हैं तो कोई प्रॉब्लम नहीं होगी, जितना ज़रूरत उतना रख ले, बाकी एक्स्ट्रा काट दें। ये ऐसे।
ठीक है। इसके बाद दूसरे साइड का Frill भी हम ऐसे ही अटैच करेंगे। हुक पट्टी लगी हुई है अंदर की तरफ, जो कि हमने पहले से लगा दिया है हुक की पट्टी को। आई की पट्टी को अभी नहीं लगाए हैं क्योंकि Frill लगाने के बाद उसमें लगाना है आई की पट्टी, तो अभी आई की पट्टी हम लगाएंगे। इसके बाद ये जो दूसरी साइड जिसकी मैंने बात की थी, इसमें आई पट्टी हम लगाएंगे अभी। तो ये इस तरह से ज्वाइंट कर देते हैं। वैसे तो आई पट्टी कपड़ा और अस्तर दोनों का लगाना चाहिए, लेकिन यहाँ पे फैब्रिक मोटा है तो हम सिंगल पीस का ही यूज़ कर लेते हैं। इस तरह से अटैच करने के बाद इसको ऐसे फोल्ड करना, फिर उल्टा फोल्ड करना और नीचे से बराबर मिला के सिलाई कर देना। ये ऐसे, ये हो गया। इसको ऐसे पलटाएं, इसका नोक बराबर से निकाल लें कैंची की मदद से, ये ऐसे। और फिर सिलाई कैसे करनी है वो देखिए। तो ये इस तरह से आई पट्टी आपको लगानी है और उसके बाद ये जो है ना यहाँ पर ऐसे बैठेगा, ठीक है। बराबर यहाँ पे निशान लगा लेंगे, छोटा बड़ा नहीं होना चाहिए। आपका हुकाई का जो पट्टी है बराबर दिखना चाहिए, ये देखिए, ठीक है। तो देखो ये जो सिलाई दिख रही है इसको कवर करने के लिए ना हम यहाँ पर येलो कलर की, मतलब ब्लाउज के कलर की एक पूरे पट्टी लगाएंगे, जिससे इस Frill का लुक बढ़ेगा। और ये आपको उल्टी तरफ से लगाना है। कटिंग कर लेना 1.5 इंच की पट्टी और इस तरह से उल्टी तरफ से फिट करना। अब देखिए ये ऐसे पहले अंदर फोल्ड करना, फिर इधर से ना दो बार फोल्ड करना, ये एक बार और ये दोबारा। अपने हिसाब से यहाँ पे एडजस्ट कर लेना कितना मोटा आ रहा है। और पतला करना चाहते हो इस रोप पट्टी को तो ये जो ज्वाइंट आया ना Frill का और पीछे पल्ले के गले का, उसको और आप काट के बराबर कर देना। तो ये मुझे सफिशेंट लग रहा है, काटने की ज़रूरत नहीं है, इतनी चौड़ी पट्टी रहनी चाहिए। तो इसको बनाते हैं दो बार मोड़ के, फिनिशिंग से यहाँ पर बस आपको सिलाई लगानी है। तो चलिए ये सिलाई लगाते हैं। ठीक है, ऐसे ही दूसरे साइड का भी आपको मोड़ना है। ये देखिए, तो ये देखिए फ्रेंड्स, एक सिंपल गोल गले के ब्लाउज़ को आप इस तरह से हल्का सा डिज़ाइनर पैटर्न में कन्वर्ट कर सकते हैं पूरे पट्टी और फ्रिल की मदद से। कैसा लगा ये डिज़ाइन आप लोग मुझे कमेंट करके बताइएगा। वीडियो अगर पसंद आया तो प्लीज़ इसे लाइक करें, शेयर करें। चैनल पे पहली बार आए चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिएगा। आगे भी आप लोगों को इसी तरह की वीडियोज़ इस चैनल पे देखने को मिलते रहेंगे। मैं राजन आपसे फिर मुलाकात करता हूँ किसी नए वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए जय हिंद।